तो चलो हाज हम यूनिट फर्स्ट जो आप देख रहे थे हम लोग बैंकिंग इस्ट्री आफ इंडिया तो उसको आज कंप्लीट कर देते हैं कोशिस करते हैं कि कंप्लीट हो जाए ठीक है तो अब पिछले क्लास में हम हेटक्वाटर साफ बैंक देखे थे कुछ ट्रिक से हम कलियों थे तो थोड़ा सा माइक का प्रचामें नहीं रहेगा वह वाइस तो टोड़ से स्टार्टे हैं आज की देखो अब अपने इंडिया में बैंक किस से स्टार्ट हुए जब बैंक नहीं था तो किस सरय है जुए कामर्षयल चीजें होती तो वह किस तरह से हो जैसे आप लोग जानते हैं बर्टर सिस्टम बर्टर सिस्टम क्या था एक तरह का सिस्टम था जिसमें की जैसे सामान कुछ है कुछ आपके पास जैसे कुमोडेटी है कुछ थिंग्स है आपके पास उसको अदला बदली करके क्या करते थे जैसे किसी को चावल चाहिए तो गे क्विसके बदले हम क्या करते थे इसको एक्षेंज कर लेते थे यहीं बटर सीस्टेम अपन участ तो बैंक नहीं था तो किस तरह से सब यह चलती थी देखो यह कि बर्ट इंडिया में क्या था इंडिया में क्या था वो क्या था तो जो करती हमारे पास था उसका एक्षेंज करते हैं जैसे नहीं है लुआ किसी दूसरे वीस्टे में इसको ही बार्डल सिस्टंड थे है अब अपनी इंडिया में तक उसटार बटर सिस्टम था था इंडिया वास्ट आप्धेव करते हैं कि यह सब चीजे कितने साल हजारों साल पहले ही कॉटिल ने लेकिन हमारे देश में अपने वही बात है तो उसके लोग भान नहीं देदें दूसरे के चीजे को नकल करके उसको कॉपी कर लो अच्छ देखो अब यह ना आत्मनिल्बर भारत बना रहे हैं किस तरह से बनाने हैं समान को बाहर जे मना के राम इट्रियल को बाहर बाहर से मंगा के अपने कंट्री में क्या कर रहे हैं मतलब असेंबल कर रहे हैं तो इससे क्या आत्मनिल्बर भारत बनेगा नहीं बनेगा कभी बनेगा ही नहीं कि हमारा जो लेंग्वेज है हिंदी और एक लेंग्वेज चाइनीज आप लोग जाते हों जितने की प्रोग्रामियों होता है जो भी चीजें होती है वह सब क्या होता है चानीज लैग्वेज में सारे इंग्लिज नहीं करते है अब बात तो इतनी हो गये पता आप लोग संस्कृ्ट जो लैग्वेज है खुरत बड़े बड़े सेंटेंस को सिंगल वर्ड में समझा सकते तो प्रोग्रामिंग जैसी चीज है कि इतना सिंपल छोटा लिखो प्रोग्राम चोटा बने का और उतना ही बढ़ी अतरीके से वह कोई सीख सकता तो अगर हमारे कंट्री में अगर हिंदी में चलो ठीक है संस्कित को ही प्रमोट कर दिया तो कितना आगे जाएगा कंट्री को अच्छा प्रफ पता है तो अपने कंट्री के दौर मैनिफेक्ट्र किया रहता है आप लोगों को बता है और बोलते हैं कि अधिक सोदेशी है वह बट प्रबर उसमें क्या है कि आज बी 70-75% उसके जो कंपोनेंट्स है वह में इंडिया नहीं है बाहर से रा मेटिरेंस सब्सक्राइब करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए कि हमें अब क्या हो उसके बाद अलेक्जेंदर एंडिया में सबसे पहले जो क्या बना बैंक बना उसका ना क्या था बैंक आफ हिंदूस्तान ठीक है बैंक आफ हिंदूस्तान और किसने बनाए अलेक्जेंदर एंड कंपड़ी आगे अब कर बना देखो यह भी इंपॉर्टेंट है कि बना तो इसका नाव को बना पहले इसका नाव को लगता था लेकिन अब पहला बनाया अलेक्जेंदर एंड कंपड़ी ने बैंक आफ हिंदूस्तान के नाम से और प्रभाव पड़े इसका बहुत बड़ा रीजिए कि जो लाइबर जाती है जैसे कि कुछ हिस्सा ना कुछ प्रभाव इंडियन स्पेक्स में रहना चाहिए वह बिल्कुल यहां पर ना के बराबर बिल्कुल था ही नहीं ठीक है तब यह भाई जब लॉस में चला जा जाने लगा लोग इंट्रेस्ट देना कम लग गए तो क्या हो गया इसको बंद करने के बाद की शिवाण का तेन का बचल चाहिए एक प्रेसीडेंसी जो अंग्रेज्व कि प्र fonts द देन्स लेकिन अभी अपने इंडिया के जो सहीर था इंट्रेस का वह भी क्या था बिल्कुल बहुत ही कव था तो यह बैंक तो बंद नहीं हुआ आगे क्या हुआ एंग्रेजों नहीं चाहिए यहां को जाता इंडियांस इंट्रेस्ट नहीं दिखा रहे थे तो 1881 में क्या हुआ एक नया बैंक भला गया और उसमें इंडियांस के लिए कर सकते हैं तो अब इंडियांस को मिनिम्म लाइबिल्टीज देखे 1881 में एक बैंक खोला गया जिसको बोलते हैं अवद बैंक क्या नाना उसका था अवद बैंक तो इंडिया के लिए पहला बैंक जो खोला था लाइबिल्टीज के साथ मिनिम्म लाइबिल्टीज के साथ तो वह अवध कामर्सियल बैंक था तो यह अवध कामर्सियल बैंक आप था था लेकिन यहां बहुत तो अब इसलिए एंडिया इंडिया ओपन जिसका नाम क्या है पंजाब निसमिनल पैंक क्या नाम था देखो इंडिया ओपन अब बैंक भी हैं मैं क्या था पिएन पी पंजाब में टिके एंडिया के लगे था फॉपन किया इसको इसको लाहर में उपन किया लाला राजपात्रा तो फस्ट यहांटने वह था अब देखो यह जो बैंक खोले थे बैंक आफ बेंगाल 186 में बैंक आफ वरोदा 1840 में स्वारी बैंक आफ बंबे और बैंक अब अब देखो इनका क्या किया इन्होंने कि 1921 में 1921 में इन तीनों बैंकों को इन्होंने क्या कर दिया मर्ज कर दिया और मर्ज करके एक बैंक बनाया जिसका नाम रखा इंपीरियल बैंक आफ इंडिया जिसका नाम क्या रखा इंपीरियल बैंक आफ इंडिया ठीक है तो इन तीनों को मर्ज करके 1921 में इंपीरियल बैंक आफ इंडिया का नाम दे दिया ठीक है इन तीनों को मर्ज करके अब देखो यही जो इंपीरियल बैंक आफ इंडि 1955 को यह बन गया SBI, State Bank का India, ठीक है, तो इसका है, क्या बना, First of July 1955 को क्या बना, SBI, ठीक है, और उस टाइम इसका Headquarter कहां रखे, और इसका Headquarter कहां रख दिये, मुंबई, ठीक है, Headquarter based in मुंबई, तो देखो, एक जुलाई को, एक जुलाई को क्या मना जाता है, एक जुलाई को मना जाता है, SBI Day, तो एक जुलाई को मना जाता है, आपका SBI Day, क्योंकि एक जुलाई को ही, Imperial Bank of India, क्या बना था, SBI बना था, और इसका Headquarter based in मुंबई, अच्छे देखो, SBI के बारे हम कुछ जान लेते हैं, ठीक है, इसका Tag Line ओपर हो, देखते रहेंगे, देख अब कौन है, आच्छा देखो, अभी तो रजनीश कुमार जी है, इसके चेर्मेन, रजनीश कुमार, रजनीश कुमार इसके चेर्मेन है, आपको बता दो कि यहां के चेर्मेन जो है, वो कौन है, रजनीश कुमार, तो पूछेगा कि प्रिवियस ली कौन है, यहां के चेर् फिस प्रिवेस्ली चैर्मन कौन थे यह पूचता है यह प्रिवेस्ली थे तो प्रिवेस्ली होके बारे में कुछ सीजह और बता देता हूं कि देखो कि एस बी आई जो है जैसे वर्ड के टाप एंडरेट बैंक्स है वर्ड के टाप एक रिपोर्ट है कि वर्ड में टॉप हैंistant banks टो वर्ड के टाफ हैंड़ेट बैंक्स में इंडिया का वल्ली वन बैंक है इंडिया का वनली वन बैंक है इंडियाज वनली वन बैंक लिस्टेड इंडिया का वनली वन बैंक है जो वर्ड बंकètres देखा जाए वर्ड के हेंडरिट बैंक में तो S会 कर रैंक है पागतालीं सेब्स्वार रैंक क्या है SPI का ठीक है हंडिट बैंक में टाफंडे बैंक में पैसले समंताल्य रैंक जो है इस बीचा थीक है अब दिखों एक या यह स्कोर्य जान लो कि या दिन एक है कि आ हैं बेंक आफ इंडिया लाज़स्ट कमर्शिल बैंक आफ इंडिया अच्छा देखो इसके कुछ डेटा प्रुवाइट मैं करता हूं जैसे किTने रांच सिसके कितने के टीम से यह भी चीजे ज़्यादा जाना जरूए अच्छा देखो इसके कैपिटल कितना इसका कैपिटल कितना आप तो बढ़ गया होगा ठीक है मैं दोजर दोजार उननीस को बड़ेटा बता रहा हूं कि इसके कैपिटल लगभग इस टाइम 41 लैक क्रोड है 3,85,000 ATM से और इसके ब्रांचेज जो है इस टाइम कितने 22,500 ब्रांचेज 22,500 ठीक है सुरी 22,000 नहीं इतने है ठीक है दोजार और सुरी 22,500 सुरी 22,500 इसके ब्रांचेज है कस्टमर अगर पूछा जाए कस्टमर्स देखो यह बहुत कुछ रिसर्च करना पड़ता है तब यह डेटा पता चलता है कस्टमर लगभग 50 करोड के आसपास है अब बढ़ गया हूंग लेकिन 50 करोड के आसपास क्या है इसके कस्टमर्स है ठीक है तो देख लो इतना बड़ा यह आपका का SBI बैंक है ठीक है अच्छा कुछ चीज़ा और भी देख लेते हैं SBI के बारे में ठीक है SBI के बारे में नहीं जैसे मैं क्या बताया कि 50 45 रैंक है SBI का अच्छा देखो वर्ड में देखा जाए तो देखो चाइना में इंडिया का तो बस एक ही बैंक है सब्सक्राइक पी सब्राइक सबस्क्राइब काилась है ऐक सबसे बेंक चाइना फ्राइसे का दूसरा नमबर है फिर उसके बाद फ्रांस है ठीक है फ्रांस के कितने बैंक 9 बैंक है अब तरी देख लो इंडिया का तो बाई इंडिया का तो वन ली वन बैंक है इंडिया का वन बैंक वन बैंक और इसका नाम क्या है किस रैंक पर है 45 रैंक तो यह सब चीजे देखो SBI के बारे में जानना जरूरी था ठीक है तो SBI के बारे में चीज़े यह जान लो कि वर्ट आफ एंडिया का वन बैंक है जो SBI है 45 पर प्लेस पर है और इसका केपिटल 41 लैक करोड है एटियम 33,85,000 है ब्रांचेज 22,500 है और कस्टमर्स लगभग 50 करोड है ठीक है तो यह सब चीजे देखो आप SBI के बारे में जान लीजे और कुछ चीजे और भी जान लेते हैं जैसे देखो SBI ने एक देखो YonoCash करके एक एक अप्लीकेशन लांच किया था, SBI ने लांचट एंड अप्लीकेशन एक अप्लीकेशन लांच किया था, ठीक है, एप जिसको बोलते है उसका नाम क्या था, उसका नाम था मिंगल तो ध्यां दखो आप से पुछा जाएगा कि SBI ने, पुछा जाएगा मिंगल जो application था, कौन launch किया था, तो ये launch किया था 2016 में मिंग pursue in zgdash और कौन सिख़कर स्थब्स haddy ने और कब लांट किया पूछा जायता है तो द्थाइंस सब्सक्राइब के बारे में इतनी शारी चीज़े मिलके बना था बैंक अब बंगाल बैंक आप बंबे बंगाफ मदरास ठीक है आगे चलो अच्छा एक चीज़े देखो मैं बोला था जो sbi ने एक मिंगल अप्लिकेशन लांज किया था मिंगल इस इंगल मिंगल में समझो वह मिंगल नहीं है ठीक है ठीक है इंसान एक्च्छल में कितने भी उसके मतलब आसपास कितने लोग भी रहें वह हमेशा अकेला ही रहता है ठीक है ऐसा नहीं है कि सारे साथ हैं आसपास हैं तो अकेला नहीं है कभी-कभी आप लोग को खुद लगेगा देखिए मैं कौन सी चीज़ बाते कर रहा हूं आपके पास अग प्यान नहीं है तो बड़ा मुस्किल हो जाएगा क्योंकि सोसाइटी ऐसी बनती जा रही है ठीक है मिंगल का मतलब क्या है अब देखो मिंगल यह अप्लिकेशन लांच किया तो देखो यह जैसे फेस्बुक और हमारा ट्विटर है उसी तरह से इसने क्या लांच किया मिंग से हम जाके बात कर सकते हैं ठीक है SBI के साइट पर यह मिल जाएगा आगे देखो SBI ने और भी सारी चीज़े की जैसे SBI ने लांच किया योनो कैस देखो योनो कैस में क्या होता है हम जब योनो कैस में रिस्टेशन कराएंगे तो क्या होगा इसमें 6 डिजिट का एक नंबर मिलेगा जिसे रिस्टेशन नंबर करते हैं 6 डिजिट रिस्टेशन नंबर जैसे हम क्या करते हैं कि ATM जाते हैं तो 4 डिजिट का पिन डालते हैं ATM डालने ATM के cash हम निकाल सकते हैं, विना ATM card के हम cash निकाल सकते हैं, तो देखो क्या है, you know cash का फायदा, cash without ATM, विना ATM card के हम क्या निकाल सकते हैं, cash निकाल सकते हैं, तो you know cash कोन लांच किया, SBI, देखो SBI launches, अभी आगे कुछ होर भी, मतलब भी इसने application लांच किया, तो उसको मैं बताऊंग पाना है, तो उसके लिए chatbot, लांच कोन किया, SBI, तो इसको, इस chatbot का नाम क्या था, SIA, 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 अच्छा, SIA को कौन बनाया है, तो SIA को बनाया है, पाजो एक company है, जो American based है, तो American based company है, जिसको SIA, SIA, को बनाया है, और SIA कहा है, chatbot है, किसका, SBI का, अच्छा, इसको क्या बोलते है, SIA को, SBI Intelligent Assistant, SBI Intelligent Assistant, ठीक है, अच्छा, SBI ने इस तरह के देखो, यह के तरह के रोबोटिक समझ लो, रोबोट की तरह यह है, chatbot, जो है, अच्छा, देखो, अगर पूछा जाए, कि इंडिया में first, कौन सा बैंक था, जुसने, रोबोट ल पहला जो रोबोट था, इंडिया का, और उसका नाम क्या था, लक्षमी, और कौन लांज किया, City Union Bank, चैन्नाई में, जो है, City Union Bank, चैन्नाई में, देखो, यह, Humanized Robot था, Humanized Robot, लक्षमी, और कौन लांज किया, City Union Bank, बेस्टि चैन्नाई, आगे देखो, City Union Bank ने पहला रोबोट लांज किया इसका नाम लक्षी लक्षमी था और ये Humanide रोबोट था अच्छा देखो आप SDF से Bank ने भी उसके बाद लांज किया एक रोबोट तो दो रोबोट लांज किया इसने एक था EVA और एक था ERA देखो EVA का पूछता है फुल फाम तो ERA का फुल फाम होता है EVA का Electronic Virtual Assistant EVA EFR Electronic VFR Virtual AFR Assistant तो देखो EVA Electronic VFR Virtual AFR Assistant तो एक रोबोट था EVA जो क्या था Digital Robot EVA जो रोबोट था वो डिजिटल रोबोट था और ERA जो था वो क्या था यूमेनाइड रोबोट तो ध्यान रखना SDFC ने दो रोबोट लांच किया इवाएंड इरा Electronic Virtual Assistant एवाएंड रोबोट इवाएंड डिजिटल रोबोट आगे देखो ICICI Bank इसने एक रोबोट लांच किया जिसका नाम था पेगो पेगो और यह किस टाइप को रोबोट था यूमेनाइड रोबोट देखो यह सब चीजें भी जानना जरूरी है ठीक है जो करेंट न्यूज राता है वही बैंक के पेपर में ज्यादा आता है ठीक है तो ICI Bank ने पेगो लांच किया अभी जो नैने एप लांच हुए है उसको मैं अभी बता दूँगा थोड़ा से 2020 का है इसको भी जानना जरूरी है ठीक है एस बैंक ने लांच किया देखो पेबोट एस बैंक ने एक और सी चीज लांच किया अभी एस बैंक तो बहुत घाटे मे ICI Bank ने लांच किया था फोन पे ठीक है इतनी सारी चीज़े आज देख लेते हैं आई थिंक फस्ट उनिट को खतम नहीं हो पाया है लेकिन कल के लेक्चर में आपका फस्ट उनिट Banking History of India खतम जाएगा तो आप लोग को क्लास कैसी लगी जरूर कमेंट करें देखो थोड़ा बहुत प्रब्लम तो हर चीज हर जगा होती है थोड़ा सा इसको अप लोग हैंडल करो बाकि जैसे जैसे मैं पढ़ाता जाओगा वैसे वैसे मैं खुद को इंप्रूब करता जाओगा ठीक है जैसे कौल्टी हो गया कभी बारिस नहीं कभी वाई साहरी अच्छी तो कभी हो जाती है यह लाइट थोड़ा नहीं कभी सही है तो चलो नेक्स्ट क्लास में यह सब चीजें डिसक्स करेंगे आगे इसके थैंक्यू क्लास